हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि commerce ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपको career option क्या-क्या अवेलेबल रहते हैं, कौन से कौन से ऑप्शंस आपके लिए ओपन रहते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए-नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देख सकें। और साथ ही साथ अगर आपको अलग-अलग फील्ड में काम कैसे चलता है, अलग-अलग फील्ड में जाने के लिए कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड होते हैं, फील्ड वाइज आपको सैलरीज कितनी मिलती है, हर एक फील्ड में इंटरव्यू के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं, ये सब कुछ अगर जानना है तो आप मेरे चैनल के ऊपर बेशक चले जाइए। मैंने काफ़ी सारे फील्ड्स को यहाँ पर कवर किया है, उनके अंदर के, अ, स्किल्स, जॉब डिस्क्रिप्शंस, सैलरीज और इंटरव्यू क्वेश्चंस, ये सभी को मैंने कवर किया हुआ है, उनके ऊपर वीडियो बना करके रखे हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, जब भी कभी, अ, कोई बच्चा commerce का ग्रेजुएशन कंप्लीट करता है तो जनरली तो यही कहा जाता है कि आप बैंकिंग की एग्जामिनेशन दे दीजिए और बैंक के अंदर आप काम ज़रूर कर सकते हैं, जो कि सच भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन इसके अलावा भी इनको कई सारे ऑप्शंस जो है वो ओपन रहते हैं, उनके ऊपर अब हम नज़र डालने वाले हैं। तो दोस्तों उसमें से एक फील्ड है Cost Management Accountant, CMA। तो ये जो कोर्स है ये एक प्रोफेशनल कोर्स होता है जो कि आपको ग्रेजुएशन के बाद, अ, करना पड़ता है। तो इसके बाद जो है वो आप as a, Cost Management Accountant के तौर पर काम कर सकते हैं, जहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनीज़ में आप कॉस्ट कटिंग और कॉस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड काम करेंगे। इसकी जो एग्ज़ाम है वो बिल्कुल CA या CS जैसी ही होती है। यहाँ पर आपको वैसे ही राउंड्स को जो है वो क्रैक करना पड़ता है एग्जामिनेशन के, और उसके बाद आप जो है वो किसी भी कंपनी में as a cost management accountant के तौर पर काम कर सकते हैं। तो ये course the Institute of Cost Accountants of India, इस इंस्टीट्यूट के द्वारा चलाया जाता है और यहाँ पर आपको इसका पूरा का पूरा जो है वो एजुकेशन मिल जाएगा। इसके बाद आता है CA, Chartered Accountants. तो ये, अ, सबसे ज़्यादा मैं कहूँ कि कॉमन और सबसे ज़्यादा पॉपुलर, अ, career option है। यहाँ पर commerce स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा लोग, अ, यहाँ पर परस्यू करते हैं, आगे चलकर CA की एग्जामिनेशंस देते हैं। लेकिन आपको जैसे पता होगा कि CA की एग्जामिनेशंस काफ़ी सारी होती हैं और सारे ही स्टूडेंट्स इसको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक नहीं कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को दो चार अटेम्प्ट देने पड़ते हैं, उसके बाद ये लोग, अ, इसको क्रैक कर पाते हैं। और ये जो, अ, कोर्स है वो यहाँ पर the Chartered Accountants, uh, Institute of India की तरफ से, अ, यहाँ पर चलाया जाता है और उसके बाद आप किसी भी बड़े कंपनी के लिए उनके, अ, सारे accounts को मैनेज कर सकते हैं। तो उसके अंदर सारी ही चीज़ें आ गई। खैर, उनका टैक्स को फाइल करना, उनके आईटी रिटर्न्स को फाइल करना, इसके अलावा, अ, उनके जो सारे ट्रांजैक्शंस वगैरह हैं उनको भी ये लोग संभालते हैं। पूरा मतलब फाइनेंशियल सॉल्यूशन उन कंपनीज़ को प्रोवाइड करते हैं।
इसके अलावा दोस्तों आप बैचलर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। ये खैर आप बारहवीं की बात करेंगे, लेकिन अगर ग्रेजुएशन हो गया है तो बीबीए नहीं बल्कि MBA करेंगे। तो MBA इन फाइनेंस वगैरह अगर आप करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया चीज़ हो जाएगी, क्योंकि आपका बैकग्राउंड भी commerce का रहेगा, commerce ग्रेजुएट रहेंगे और आगे चलकर आप MBA भी फाइनेंस के अंदर करेंगे तो काफ़ी बड़े-बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज़ में भी आपको अ, काम मिल सकता है फाइनेंस से रिलेटेड, और उनके फाइनेंस आप फिर मैनेज करेंगे। तो आपको सरकारी इसमें भी जा सकते हैं आप, अगर आप कोशिश करें तो। तो एक बढ़िया करियर प्रोस्पेक्टस आपका इसके अंदर बन सकता है अगर आप आगे चलकर MBA भी परस्यू करते हैं तो। इसके बाद आता है ऑप्शन CS का, यानी कि Company Secretory. और ये कोर्स भी यहाँ पर the Institute of Company Secretaries of India की तरफ से चलाया जाता है। इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लॉ का एस्पेक्ट आपको देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर कंपनी के लॉज क्या हैं और लॉफुल एग्रीमेंट्स कंपनी के क्या हैं और इंडस्ट्री प्रैक्टिसेस क्या हैं, गवर्नमेंट की तरफ से कौन से नए लॉज आ रहे हैं, ये सब कुछ का ज्ञान आपको जो है वो इन्हीं कोर्सेज के अंडर दिया जाता है। और इसका स्ट्रक्चर भी बिल्कुल CA या CS की तरह ही होता है। आपको अलग-अलग एग्जाम्स जो है, लेवल्स जो है उनको क्रैक करने होते हैं और फिर आप फाइनली जो है वो CS यहाँ पर बन जाता है, Company Secretory. और ये एक काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव career option है, I must tell you. और इसके लिए कंपनीज काफ़ी अच्छा पे भी करती हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली लॉ से रिलेटेड है और इन लोगों को लॉ की काफ़ी बढ़िया समझ होती है, कंपनी लॉज की। तो यहाँ पर कंपनी को जो है वो किसी भी लॉफुल प्रॉब्लम से बचाने के लिए ये लोग काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं। कहीं पर भी लॉ से रिलेटेड लिटिगेशंस ना हो, इसके लिए ये लोग काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं। तो इसके लिए कंपनी इनको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव सैलरीज भी ऑफर करती है। इसके अलावा दोस्तों आप Certified Financial Planner भी बन सकते हैं। तो बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के फाइनेंसेस को आप प्लान कर सकते हैं, उनकी वेल्थ को प्लान कर सकते हैं, जिससे कि उनका पैसा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा नए पैसे को जनरेट कर सके, पैसे से ही पैसा जनरेट हो सके। अब ये आप किसी बड़े कंपनी के लिए भी काम कर सकते हैं, किसी इंडिविजुअल के लिए भी काम कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बड़े-बड़े बिजनेसमैन वगैरह होते हैं, उनके लिए भी ये लोग जो है वो काम कर सकते हैं। तो इसके अंदर जो कोर्स है वो यहाँ पर the Financial Planning Standards Board of India, ये इंस्टीट्यूट जो है वो इससे रिलेटेड कोर्सेज चलाती है। और इसके अंदर आपको सभी का ज्ञान दिया जाएगा कि टैक्सेशन पॉलिसीज़ क्या हैं, कैसे टैक्सेस यहाँ पर वसूल किए जाते हैं। इसके अलावा इंश्योरेंस का भी आपको ज्ञान दिया जाएगा, रिटायरमेंट प्लान्स का भी आपको ज्ञान इसके अंदर मिल जाएगा। तो बेसिकली फाइनेंस से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको पता चलेगी और आपको एक बेसिक ज्ञान हो जाएगा कि पैसा कहाँ कहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिससे कि आप और ज़्यादा पैसा उससे जनरेट कर पाएंगे और लोगों तक उसका फ़ायदा पहुंचा पाएंगे। तो जब आप ये कोर्स कंप्लीट करते हैं तब आप एक Certified Financial Planner बन जाते हैं।
तो दोस्तों ये कुछ पॉपुलर करियर्स हैं जो कि यहाँ पर आप अगर commerce की पढ़ाई करते हैं, ग्रेजुएट होते हैं commerce में, तो उसके बाद कर सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारे ऐसे फील्ड्स हैं जहाँ पर आ, किसी भी स्ट्रीम की ऐसी कोई कंडीशन ही नहीं होती है, आप किसी भी बैकग्राउंड से हो आप वहाँ पर काम कर सकते हैं। जैसे कि लॉ हो गया या आ, हम कहें कि ट्रैवल टूरिज़्म हो गया, तो ऐसे कई सारे फील्ड्स हैं। फिर तो बहुत सारे फील्ड्स हैं जहाँ पर आपका बैकग्राउंड कोई मैटर नहीं करता है कि आपका ग्रेजुएशन किस में हुआ है, तो आप वहाँ पर भी जा सकते हैं। जैसे चार अलग ग्रेजुएट्स को वहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, वैसे ही commerce ग्रेजुएट को भी वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। लेकिन हमने आज जो कवर किया है वो स्पेसिफिकली आपने जो पढ़ाई की है उससे रिलेटेड कौन से हो सकते हैं, इसको ही हमने कवर किया है। बाकी अगर आप न्यूट्रल करियर्स देखना चाहते हैं जिसमें कि आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड कहीं पर भी मैटर नहीं करती है, तो उसके ऊपर मैं ज़रूर अलग से वीडियो बनाऊंगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप ये वीडियो चाहते हैं या नहीं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा।